हेलो प्यारे बच्चों बच्चों आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास फिफ्थ के paryavaran adhyayan की किताब AasPass का पाठ दस। तो बच्चों पाठ दस है bolati imaraten. बच्चों आपने पाठ पढ़ा ही होगा, आज की वीडियो में हम इस पाठ के question answer करेंगे। तो बच्चों वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चों शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, किले में इतने सारे बुर्ज क्यों बनाए होंगे? तो इसका आंसर है, इतने सारे बुर्ज किले की सुरक्षा के लिए बनवाए गए होंगे। दूसरा क्वेश्चन है, बुर्ज में ये बड़े-बड़े छेद क्यों बने होंगे? तो इसका आंसर ये है, बुर्ज के इन बड़े-बड़े छेदों की सहायता से सैनिक दूर-दूर दुश्मनों की हरकतों पर नजर रख सकते थे तथा उनका मुकाबला हथियारों से कर सकते थे। अगला क्वेश्चन है, सीधी सपाट दीवार से झांकने में और एक ऊंचे बुर्ज से झांकने में क्या अंतर होगा? तो इसका आंसर ये है, बुर्ज इस तरह बना होता है कि उसमें सुरक्षित रहकर नीचे की ओर आसानी से झांका जा सकता है, जबकि सीधी सपाट दीवार के साथ ऐसा नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है, बुर्ज के पीछे खड़े हुए छेदों में से देखने वाले सिपाहियों को हमला करने में क्या मदद मिलती होगी? तो इसका आंसर ये है बच्चों, बुर्ज के पीछे खड़े सिपाही आसानी से दुश्मनों को देखकर उन पर हमला कर सकते हैं और मौका पड़ने पर छिप सकते हैं और दुश्मन को उनके सही स्थान का पता भी नहीं चल पाता। अगला क्वेश्चन है, फुहारे कैसे चलते होंगे? तो इसका आंसर ये है, बड़े-बड़े जलाशयों या टैंकरों में से फव्वारों तक पानी पहुंचाया जाता होगा, जिससे फव्वारे चलते होंगे। अगला क्वेश्चन है, दीवार पर की गई सुंदर और बारीक नक्काशी करने में किन औजारों का इस्तेमाल होता होगा? इसका आंसर ये है, ऐसी नक्काशी में विशेष प्रकार की विभिन्न छोटी-छोटी छेनियों और हथौड़ियों का इस्तेमाल किया जाता होगा। अगला क्वेश्चन है, आजकल जमीन के नीचे से पानी को ऊपर तक कैसे कैसे चढ़ाया जाता है? बिना बिजली के पानी को ऊपर कैसे चढ़ाएंगे? इसका आंसर ये है, आजकल जमीन के नीचे से पानी को ऊपर तक चढ़ाने के लिए मोटर पंप या ट्यूबवेल का प्रयोग किया जाता है। बिना बिजली से पानी को ऊपर चढ़ाने के लिए पवन चक्की या बैलों द्वारा चढ़ाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तुमने आसपास किस किस तरह के बर्तनों का इस्तेमाल होते देखा है? आंसर ये है, हमने आसपास मिट्टी, लोहे, कांसे, पीतल, एल्यूमिनियम तथा स्टील के बर्तनों का इस्तेमाल होते देखा है। अगला क्वेश्चन है, अपने दादा दादी से पता करो कि उनके समय में और किस किस तरह के बर्तन इस्तेमाल में लाए जाते थे। तो इसका आंसर ये है बच्चों, हमारे दादा दादी के समय में मिट्टी, पीतल व लोहे के बर्तन इस्तेमाल में लाए जाते थे। अगला क्वेश्चन है, संग्रहालय जिसे कि म्यूजियम कहा जाता है में क्या-क्या होता है? संग्रहालय में बहुत पुरानी चीज़ें संग्रह की जाती हैं, इकट्ठा की जाती हैं, जो ऐतिहासिक महत्व को दर्शाती हैं, जिससे आने वाली पीढ़ी इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त कर सके, जैसे औजार, जेवर, हथियार आदि।
क्वेश्चन है, तुम्हें क्या लगता है इस पाठ का नाम बोलती इमारतें क्यों रखा गया है? तो बच्चों आंसर ये है, इस पाठ में प्रत्येक ऐतिहासिक इमारत अपने समय की कला, संस्कृति और विज्ञान आदि के बारे में बोलती हुई प्रतीत होती है, इसीलिए इस पाठ का नाम बोलती इमारतें रखा गया है। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें। Thank you.